हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। CBSE यानी कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने CTET को लेकर दो तीन बेहतरीन खबर दी है। सबसे पहली बात, CTET का एग्ज़ाम जो नेक्स्ट होगा वो दिसंबर या फिर जनवरी में होगा, यानी कि अभी फ़िलहाल के लिए एग्ज़ाम नहीं हो रहे हैं। दिसंबर यानी कि ये लास्ट 21 का या फिर जनवरी 22 में आपको एग्ज़ाम देखने को मिलेगा। तो दो चीज़ें बिल्कुल आसान भाषा में आप समझ सकते हो। आगे बढ़ेंगे और एक और बात मैं आपको बता दूं, ये तो पहली अपडेट हुई कि दिसंबर एग्ज़ाम कब होंगे। एग्ज़ाम में कुछ कुछ सिलेबस को भी चेंज किया गया है और कुछ बातें करी गई है, तो उसके बारे में मैं आपको बता दूं। सबसे पहले CTET का जो एग्ज़ाम होगा आप यहाँ से देख सकते हो, ऑनलाइन मोड में होगा 2022 में। जब भी हो दिसंबर 21 में या जनवरी 22 में, यह ऑनलाइन मोड में होगा। अब याद रखिएगा एक और बात जो है, आपको मॉक टेस्ट ऑनलाइन फ्री में अटेम्प्ट करने का मौका दिया जाएगा ताकि आप अपने तैयारियों को पूरी तरह से जान पाओ। एक और बात जो आपको बतानी है, जो इम्पोर्टेंट है, वह यह है कि अब जो एग्ज़ाम होगा शायद एनटीए एग्ज़ाम ले, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। तो खैर इस पर कुछ अपडेट आई नहीं है। एक और बात मैं जाते से जाने से पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा, आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। जिनका कोई भी डाउट रहता हो इस न्यूज़ के रिगार्डिंग, कोई भी इंफॉर्मेशन आप चाहते हो लेने के लिए, जो आप पूछना चाहते हो, कमेंट सेक्शन में बिल्कुल आसान भाषा में लिख दीजिए। कोई भी प्रॉब्लम हो आप पूछ सकते हो। एक और बात, CTET की सारी जो क्वेश्चन पेपर है आप उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे, वहाँ पे आपको फ्री में मिल जाएगा। C TET dot N I C dot in पे जो नए तैयारी करने वाले हैं जाइए और पुराने previous year question paper download कर लीजिए और अपने तैयारी को नया आयाम, एक नया डायमेंशन दे सकते हो आप। आगे बढ़ेंगे उससे पहले आप लोगों को एक और अपडेट कर देना है। आपका कोई डाउट रहता हो सपोज कर लो, तो आप मुझे मेल कर सकते हो your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए मुझे, या फिर इंस्टाग्राम पे हो देन आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो at the rate I Mithun Singh. कोई भी डाउट रहता हो तो आप दोनों प्लेटफॉर्म पे पूछ सकते हो। कमेंट सेक्शन तो खाली है ही, ओपन है आपके कमेंट के लिए। तो फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing. Thanks for watching this video, have a great day.